नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष बघेल और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल the Ahilya Dastak. साथियों, जिस किसी भाई बहन ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, उनसे विनम्र अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि समाज की हर खबर आप तक आसानी से पहुंच सके। साथियों, ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इस वीडियो को आपका देखना बहुत ज़रूरी है। <clears throat> साथियों, दरअसल हुआ क्या, इस वीडियो में दो खबरें बहुत इंपॉर्टेंट शामिल हैं। पहली खबर तो ये है कि मैं देख रहा हूँ कि काफ़ी जब भी मैं अपने इस चैनल से कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट करता हूँ, काफ़ी सारी मैंने पोस्टें की और जब जब मैं किसी गैर समाज की आवाज़ को उठाने की कोशिश करता हूँ तो काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इसका विरोध करते हैं। हालांकि काफ़ी सारे तो नहीं, लेकिन गिने चुने लोग ऐसे हैं जो इस चीज़ का विरोध करते हैं। वो अक्सर ये कहते हैं कि आप सिर्फ पाल समाज की आवाज़ को उठाएं, आप सिर्फ ये पाल समाज के लिए चैनल बना हुआ है। तो साथियों, मैं उन लोगों को थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ पाल समाज के लिए नहीं, ये पाल समाज के साथ में हर दबे कुचले समाज की आवाज़ को उठाने का काम करने के लिए यह चैनल को बनाया गया है। और साथियों, मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल बनाने का उद्देश्य यही था कि हर वो दबा कुचला समाज जिस पे अत्याचार हो रहा है, जिस पे जुर्म हो रहा है, जो समाज सदियों से जुर्म सह रहा है, उस समाज की आवाज़ को हम उठा पाएँ। हमारा मुख्य उद्देश्य यही है, तभी इस दिल को सुकून मिलेगा साथियों। तो साथियों, मैं उन लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहता हूं कि कृपया करके मुझे रोकने की कोशिश ना करें, कि वो ये ना कहें कि किसी और कास्ट से हमारा क्या लेना देना है, आप किसी की आवाज़ और क्यों उठा रहे हैं। ये साथियों बिल्कुल गलत है। जब तक आप दूसरों की आवाज़ नहीं बनेंगे, आपकी आवाज़ बनने के लिए कोई तैयार नहीं होगा। और मेरे लिए हर जाति धर्म सभी एक समान हैं। और साथियों, दूसरी चीज़ मैं ये बता दूं <clears throat> कि उन लोगों को रोकने से हम बिल्कुल भी रुकने वाले नहीं हैं। हम अपने काम को उसी अंदाज में, उसी तरीके से करते रहेंगे, क्योंकि साथियों, हम बहुत अच्छे से जानते हैं, हमने बारीकी से देखा है, जिस समाज पे अत्याचार होता है, चाहे वो किसी भी धर्म से संबंधित हो, किसी भी जाति से संबंधित हो, तो साथियों, दर्द सबका एक जैसा होता है, दर्द किसी का अलग नहीं होता, खून सबका एक जैसा होता है।
सभी के खून का रंग लाल ही नजर आएगा। इसीलिए साथियों, मैं आपसे ये अनुरोध करता हूँ, विशेषकर मेरे स्वजातीय बंधुओं से, कि ये चैनल सिर्फ और सिर्फ पाल समाज की आवाज़ को उठाने के लिए नहीं है। ये चैनल सिर्फ ये देख के आपकी आवाज़ नहीं उठाएगा कि आप पाल हो या नहीं। इस चैनल का मुख्य उद्देश्य पिछड़े वर्ग, एस सी, एस टी और बाकी जो भी एक बहुत बड़ा तबका है, जो सदियों से जुर्म सहता चला आ रहा है, जो सदियों से अत्याचार सहता चला आ रहा है, जिसके पास कोई मीडिया नहीं पहुंच पाता, जिसकी आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है, जो सिर्फ और सिर्फ अत्याचार सहने के लिए बना है, जो सिर्फ और सिर्फ जुर्म सहने के लिए बना है, ऐसे लोगों की हम ताकत बनने का काम करेंगे, उनकी आवाज़ को बुलंदी तक ले जाने का काम करेंगे। साथियों, लेकिन इन सारे कामों के लिए आप सभी लोगों का सहयोग चाहिए। आप किस जाति से हैं, आप किस धर्म से हैं, मुझे इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप चाहे किसी भी समाज से हों, किसी भी जाति धर्म से हों, अमीर हों, गरीब हों, किसी भी स्तर के व्यक्ति हों, साथियों मेरे लिए सभी एक समान हैं। अगर आप पे अत्याचार हुआ है तो मैं आपकी जाति देख के आवाज़ नहीं उठाऊंगा। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि साथियों आपको न्याय मिल पाए और आपकी आवाज़ को हम उठा पाएँ। और आप सभी लोगों से साथियों मैं भी विनम्र अनुरोध करता हूं कि यदि आप सभी लोगों के आसपास भी किसी भी तरह का अत्याचार हो रहा हो और जो साथी मुझे दिल से मानते हैं, विशेषकर मैं उन लोगों से अनुरोध करता हूं कि यदि आपके पास अत्याचार हो, आप बिल्कुल भी इनसे मत सहना। आप तुरंत हमारा नंबर उठाइए या हमारी जीमेल आईडी पे मैसेज कर दीजिए। साथियों, हमारा मुख्य उद्देश्य यही है कि हर उस गरीब तबके की आवाज़ जिसे शासन भी दबा देता है, जिसे प्रशासन भी दबा देता है, हम उसकी आवाज़ बनने की कोशिश करेंगे, उसकी आवाज़ को बुलंदी तक ले जाने की कोशिश करेंगे। साथियों, क्योंकि मैं बहुत अच्छे से जानता हूँ और पिछले सारे समाजों में ऐसे तमाम सारे बड़े नेता हुए जो जातिवाद में धंस के रह गए, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो जिस पे ये जातिवाद का कलंक लग गया, यकीन मानिए उसके जीवन की तरक्की रुक गई, उसके वो रास्ते बंद हो जाते हैं, चाहे वो बसपा हो गई। किसी समय में ये पार्टियां बड़ी ताकत के साथ उभरी थीं, क्योंकि उनने इन्होंने दबे कुचले समाज की आवाज़ को उठाने की कोशिश की थी, लेकिन समय के साथ इनमें जातिवाद आ गया और जातिवाद का घोर कलंक इनके ऊपर लग गया। साथियों, उसके बाद से हालात आपके सामने हैं कि आज ये पार्टियां बसपा का अगर नाम ले लिया जाए तो पूरे प्रदेश के अंदर एक सीट मुश्किल से निकल पाती है। समाजवादी पार्टी जीत के भी जीत नहीं पाती है। ऐसे हालात हो जाते हैं कि समाजवादी पार्टी पे जब यादववाद का आरोप लगा तो व्यक्ति सिर्फ इतना सा चाहता था कि मेरा वोट चाहे भले ही व्यर्थ चला जाए, लेकिन समाजवादी पार्टी को मेरा वोट नहीं जाएगा, क्योंकि इसमें धर्म और जातिवाद बहुत तेज़ी से बहुत ज़्यादा शुमार होके चलता है। साथियों, इसीलिए मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस चैनल पे सिर्फ और सिर्फ पाल समाज का ही नहीं, हर उस दबे कुचले शोषित वंचित उपेक्षित समाज की आवाज़ को उठाने की कोशिश की जाएगी, जो वास्तव में साथियों जुर्म सहता चला आ रहा है, अत्याचार सहता चला आ रहा है, लोगों की ज़मीनें छिलती चली जा रही हैं, लोगों के साथ शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, आर्थिक रूप से शोषण किया जा रहा है। साथियों, वो हमारे नंबर पे कॉल लगाएं, हमारी जीमेल आईडी पे मैसेज कर दें। अगर हम कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम उनकी आवाज़ को उठाने की तो कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि हमारे साथ एक बहुत बड़ी जनता जुड़ी हुई है। चैनल के माध्यम से ये आप सभी लोगों का प्यार है कि जिसकी वजह से आज हम तकरीबन 9000 से ऊपर, तकरीबन बानवे सौ सब्सक्राइबर पूरे कर पाए हैं। यानी कि साथियों, मैं आपको बता दूं कि हमारी फैमिली 9000 से ऊपर लोगों की हो चुकी है। ये सिर्फ और सिर्फ आप सभी लोगों का प्यार है साथियों। और मैं तो कहता हूं कि साथियों, संगठन बनाए रखें। किसी के माई बाप में औकात नहीं है किसी की इतनी कि आपके साथ किसी भी तरह का अत्याचार हो जाए। लेकिन साथियों, सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है वो एक ही चीज़ है, वो है संगठन। यदि आप और हम मिलके रहेंगे, संगठन के साथ रहेंगे, तो साथियों किसी की हैसियत नहीं है कि कोई आपका बाल भी बांका कर पाए। तो साथियों, हम आपको ताकत देंगे, आप हमें ताकत दें, हम आपकी आवाज़ बनेंगे, आप हमारी आवाज़ बने। जब तक साथियों आप हमारे साथ नहीं आएंगे, कुछ भी हो पाना संभव नहीं है। इसीलिए साथियों, उन लोगों से मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है, जो लोग मुझे उन लोगों की आवाज़ उठाने को रोकते हैं जो वास्तव में इस चीज़ के हकदार हैं। धन्यवाद साथियों, हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।